से क्वेश्चन नंबर एट करेंगे। Michael finished colouring a picture in seven by twelve hour. Michael ने किसी पिक्चर को कलर करने के लिए सेवन अपॉन ट्वेल्व आवर्स लगाए। Vaibhav finished colouring the same picture in three by four hour और वैभव ने उसी पिक्चर को कलर करने के लिए थ्री बाय फोर आवर्स लगाए। Who worked longer, किसने ज्यादा टाइम लगाया? By what fraction was it longer, और वो फ्रैक्शन भी बताइए जो ज्यादा लगाए। सबसे पहले हमें यही बताना है कि इनमें से माइकल और वैभव में से इस पिक्चर को कलर करने के लिए टाइम कौन ज्यादा लगा रहा है। तो ये दो चीजें हमारे पास गिवन है, टाइम टेकन बाय माइकल और टाइम टेकन बाय वैभव। तो यहाँ एम फॉर माइकल और वी फॉर वैभव. माइकल का जो टाइम है वो है सेवन अपॉन ट्वेल्व आवर और वैभव का जो टाइम है वो है थ्री अपॉन फोर आवर। हमें बताना है इनमें कौन बड़ा है कौन छोटा है। तो इनके डिनोमिनेटर्स तो सेम है नहीं। जब तक हम इनके डिनोमिनेटर्स को सेम नहीं कर लेते हैं हम नहीं बता सकते कि इनमें से कौन सा फ्रैक्शन बड़ा है। तो डिनोमिनेटर सेम करने के लिए डिनोमिनेटर्स का हम पहले लेंगे एलसीएम। तो 12 और 4 का एलसीएम ले लेते हैं। 2 से जाएगा ये 6 आ गया, ये 2 से जाके 2 आ गया, ये 2 से जाएगा तो 3 आ गया, ये 1 आ गया, ये 3 से ही जाएगा, यहाँ 1 हो गया, यहाँ 1 ऑलरेडी है। तो एलसीएम हो जाएगा 2 into two into three, two two ज़ार फोर, फोर थ्री ज़ार ट्वेल्व, यानी दोनों के नीचे मैं 12 बना सकता हूँ। तो यहाँ भी मेरे को 12 बनाना है और यहाँ पर भी मेरे को 12 ही बनाना है। अब यहाँ 12 बनाने के लिए ऊपर ध्यान देंगे, यहाँ 12 से 12 बनाने के लिए किससे मल्टीप्लाई करेंगे? सिंपली 1 से ही करेंगे। तो जब यहाँ 1 से किया है तो ऊपर भी 1 से ही करेंगे। तो सेवन वन ज़ा सेवन, यहाँ तो आ गया है 7। अब वैभव पे बढ़ते हैं तो 4 को 12 बनाना है, फोर थ्री ज़ार होता है 12, यहाँ 3 से किया तो यहाँ भी 3 से करेंगे, तो थ्री थ्री ज़ार हो गया 9। अब मैंने दोनों के डिनोमिनेटर सेम बना लिए, यानी 12 में से 7 और 12 में से 9, तो मैं बता सकता हूं कि इनमें कौन बड़ा है, 12 में से 9 बड़ा है, तो यहां पे मैं बड़े का निशान लगा लूंगा। यानी मुझे पता चल गया कि वी फॉर वैभव जो है ज्यादा टाइम ले रहा है। अब कितना ज्यादा ले रहा है ये मुझे इनका डिफरेंस करके पता चलेगा। तो डिफरेंस इन टाइम और निकाल लेता हूं मैं। तो डिफरेंस इन टाइम, तो ज़्यादा टाइम में से छोटा वाला टाइम माइनस कर देंगे, यानी नाइन अपॉन ट्वेल्व में से सेवन अपॉन ट्वेल्व माइनस कर लेंगे। नीचे डिनोमिनेटर सेम है तो एज इट इज आ जाएगा, ऊपर नाइन माइनस सेवन, तो वैल्यू आ गई है ऊपर टू, नीचे आ गया ट्वेल्व, ये दोनों टू से कट रहे हैं, टू वन ज़ा टू और टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व, तो वन अपॉन सिक्स वो फ्रैक्शन है, यानी वन अपॉन सिक्स आवर्स ये ज़्यादा टाइम ले रहा है वैभव। तो अपने दोनों दोनों आंसर्स यानी हु वर्क लॉन्गर, कौन ज़्यादा काम कर रहा है, ज़्यादा देर तक काम कर रहा है और कितना ज़्यादा फ्रैक्शन से काम कर रहा है, इन दोनों का आंसर एक ही बारी में लिख देंगे। देयरफॉर वैभव वर्कड लॉन्गर और कितना by one upon six hour. Question खत्म। तो इस वीडियो में बस इतना ही। नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।